नमस्कार, Nagpur Hulchul में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं Nagpur के विविध हलचल पर।
शहर के भाजपा एनजीओ आघाड़ी के अध्यक्ष एवं समाज सेवी नरेश जुम्मानी के निवास स्थान पर स्थापित गणपति बाप्पा की प्रतिमा के दर्शन कर विधायक गिरीश व्यास ने किए। नरेश ने बताया कि उनके परिवार में दो पीढ़ियों से ही गणेश स्थापना प्रतिवर्ष की जाती है एवं लगभग 60 वर्षों से अधिक हो चुके हैं। प्रतिवर्ष निर्विघ्न यह कार्य होता है। प्रतिवर्ष एक ही मूर्तिकार से मूर्ति बनवाकर घर में विधि विधान के साथ स्थापना की जाती है। उनका मानना है कि यह सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। प्रत्येक दिन अलग-अलग व्यंजनों का भोग प्रसाद लगाया जाता है एवं इन 11 दिन तक चलने वाले पर्व में एक दिन छप्पन भोग भी लगाया जाता है। श्री गणेश प्रतिमाओं का विसर्जन 19 सितंबर को Nagpur में बड़े पैमाने पर होगा। इसके लिए Nagpur महानगर पालिका की ओर से व्यापक तैयारियां की गई है। विसर्जन के लिए पहुंचने वाले भक्तों के लिए प्रत्येक जोन में लोहे की सेंटरिंग, सीमेंट के कृत्रिम तालाब, गड्ढे खोदकर कृत्रिम विसर्जन टैंक बनाए गए हैं। शहर के सभी 10 जोन में कुल 248 कृत्रिम विसर्जन तालाब बनाए गए हैं। हर जोन में विसर्जन रथ भी चलेंगे। भगवान गणेश की मूर्तियों को Nagpur शहर की किसी भी तालाब में विसर्जित नहीं किया जा सकेगा। महानगर पालिका प्रशासन ने विसर्जन पर रोक लगाने का आदेश जारी किया है, इसलिए सभी तालाबों में टीन की दीवारें लगा दी गई है और सभी तालाबों के किनारे मूर्तियों के विसर्जन की वैकल्पिक व्यवस्था की गई है। इन सभी विसर्जन व्यवस्थाओं का निरीक्षण महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुक्रवार को किया। उनके साथ स्थायी समिति के अध्यक्ष प्रकाश भोयर भी थे। शहर के तमाम तालाबों में टीन की दीवारें स्थापित की गई है। महापौर ने गांधी सागर तालाब, फुटाला तालाब, सक्करदरा तालाब और सोनेगांव तालाब का दौरा किया। निरीक्षण के दौरान उनके साथ उपायुक्त राजेश भगत, प्रकाश वराडे सहित अन्य अधिकारी उपस्थित थे। कोरोना के कारण विधवा हुई महिलाओं एवं अनाथ बच्चों को विशेष सहायता योजना के माध्यम से अनुदान दिया जा रहा है। Nagpur जिले के करीब 400 सेतु केंद्रों पर ये सुविधा उपलब्ध कराई गई है। कलेक्टर विमला आर ने तमाम पात्र लाभार्थियों से इस सुविधा का लाभ लेने की अपील की है। गरीब परिवारों के जिन प्रमुख व्यक्तियों की कोरोना संकट में मौत हो गई, उनके पीड़ित परिवार वालों को आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए जिला कलेक्टर कार्यालय द्वारा एक विशेष शिविर का आयोजन किया गया। इन शिविरों में प्राप्त आवेदनों को बैठक में स्वीकृत कर योजना का लाभ प्रदान करने की शुरुआत की गई है। हालांकि Nagpur जिले के कुछ लोगों के इस योजना से वंचित होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है। इसलिए यदि ऐसे लोग आवेदन के साथ आवश्यक दस्तावेज अपने नज़दीकी महा ऑनलाइन केंद्र या सेतु केंद्र में प्रस्तुत करते हैं तो उन्हें विशेष सहायता योजना से आर्थिक लाभ प्रदान किया जाएगा। Nagpur जिले के 14 तहसील कार्यालयों और सेतु केंद्र में आवेदन करने की सुविधा उपलब्ध है और सभी नागरिकों से इन योजनाओं का लाभ लेने की अपील कलेक्टर ने की है।
पिछले कुछ दिनों से शहर के विभिन्न हिस्सों से चौराहे पर लगे सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने की घटनाओं के चलते पुलिस ने सीसीटीवी कैमरों से बैटरियां चुराने वालों पर नजर रखना शुरू किया। इस बीच सक्करदरा पुलिस ने पांच आरोपियों को गिरफ्तार कर ग्यारह मामलों का भांडाफोड़ किया। आरोपियों में चार कबाड़ी है। ये लोग बैटरियों में से सीसा निकालकर बेचा करते थे। आरोपियों के नाम अशोक चौक निवासी नितिन रामचंद्र साहू, कामना नगर निवासी मुकेश रामअवतार साहू, कलमना मार्केट निवासी रितेश शंकर राठौड़, कलमना कामठी रोड निवासी राजकुमार कृष्ण प्रसाद साहू और मंगलवारी निवासी संतोष मतादीन साहू बताए गए हैं। इनमें से चार कबाड़ी और एक ड्राइवर है। ड्राइवर एक पिकअप थ्री व्हीलर में चोरी की बैटरियों को उनके यहाँ पहुंचाता था। इनके केयरटेकर अधिकारी अरविंद कुमार ले बिंजानी कॉलेज के पास बने चौराहे के सीसीटीवी कैमरों की बैटरी शिकायत पर पुलिस ने जांच शुरू कर दी थी। शहर में लगातार चौराहों पर लगे सीसीटीवी कैमरों की बैटरियां चोरी होने के मामले सामने आ रहे थे। ऐसे ने बहुत ही खुफिया तौर पर जांच हुई और चारों कबाड़ियों तक पुलिस दस्ते पहुंच गए। सत्तर बैटरियां और दो पहिया वाहन जब्त हुए हैं। विश्व शिल्पकार भगवान श्री विश्वकर्मा का पूजन दिन शुक्रवार को विश्वकर्मा समाज एकता महासंघ Nagpur की ओर से भगवान श्री जी का पूजन व प्रसाद वितरण कार्यक्रम में प्रमुख उपस्थित प्रभाग 24 के नगर सेवक प्रदीप पोहाने और सभी समिति सदस्य उमेश प्रधान, कांतिभाई वाघेला, प्रवीण मक्काना, सतीश भुरे, गजानन गोलाई, नीलेश सतीबावने, मोहन विश्वकर्मा, विजय दावड़ा, पवन कुमार विश्वकर्मा, कृष्ण पिंपलकर, कृष्ण कोहड़े, सुनील प्रधान, नंदलाल, दिनेश वाघेला, प्रदीप वाघेला, प्रमोद नागपुरे, गणेश कोहड़े, थितेश रासेकार, विनोद प्रधान, प्रदीप पंचाल, रितेश नागपुरे, इन सभी के उपस्थिति में कार्यक्रम संपन्न हुआ। कार्यक्रम के दौरान कोविड नियमावली का पूर्ण अनुशासन से पालन किया गया। Nagpur महानगर पालिका की ओर से पर्यावरण संरक्षण के मद्देनजर इस साल शहर की सभी तालाबों में गणेश प्रतिमाओं के विसर्जन पर रोक लगा दी गई है। इसलिए सभी दस जोनों में विसर्जन के लिए नागरिकों के घरों के सामने कृत्रिम और चलित विसर्जन तालाब बनाए गए हैं। गांधीबाग जोन में शुक्रवार को महापौर दयाशंकर तिवारी व जोन सभापति श्रद्धा पाठक ने हरी झंडी दिखाकर मोबाइल विसर्जन टैंक वाहन को रवाना किया। इस अवसर पर कार्यपालक अभियंता धनंजय मेंदुलकर, सहायक अधीक्षक प्रकाश गायधने, क्षेत्रीय अधिकारी स्वच्छता सुरेश खरे, कनिष्ठ अभियंता विद्युत दिलीप वंजारी, स्वच्छता निरीक्षक विपिन समुद्रे, हाथीपाव एवं मलेरिया निरीक्षक अशोक अंबागड़े, दीपक रंगारी, स्वास्थ्य विभाग के योगेश नागे, आकाश समुद्रे, ज्योति काले, रवि शेंडे, संजय भोसले समेत Nagpur महानगर पालिका के अन्य अधिकारीगण उपस्थित थे। महापौर दयाशंकर तिवारी ने कहा कि Nagpur मनपा 2012 से प्राकृतिक जल संसाधनों के संरक्षण के लिए अभियान चला रही है। इसी कड़ी में इस साल शहर में गणेश प्रतिमा तालाबों में विसर्जन पर रोक लगा दी गई है।
विसर्जन की सुविधा के लिए सभी 10 जोनों में मोबाइल विसर्जन टैंक का निर्माण किया गया है और अन्य संबंधित सुविधाएं उपलब्ध कराई गई है। राजस्थानी महिला मंडल व माहेश्वरी महिला मंडल समिति के संयुक्त तत्वावधान में कौन बनेगा बुद्धिपति कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में 21 वर्ष से अधिक आयु वाले महिलाओं व पुरुषों ने भाग लिया। कौन बनेगा करोड़पति से प्रेरित हो हूबहू वैसी ही तैयारी कर माधुरी मोदी व सुनंदा लड्ढा द्वारा गेम खिलाया गया। शो का पहला राउंड व्हाट्सएप पर लिया गया, जिसमें कुल 80 प्रतिस्पर्धी थे, जिसमें से 15 सहभागी फाइनल राउंड में पहुंचे। कौन बनेगा बुद्धिपति इस मेगा शो में प्रथम स्थान पर सरला बागड़ी, प्रीति बंग व आशीष राठी की टीम बुद्धिपति घोषित की गई। अध्यक्षा ललिता मंत्री व संगीता मंत्री द्वारा आए हुए दर्शकों का स्वागत एवं सचिव सुषमा डांगरा व मंजू चांडक द्वारा आभार व्यक्त किया गया। प्रभाग तीन विनोबा भावे नगर परिसर में मच्छर के प्रकोप से बचने के लिए व डेंगू की रोकथाम व कोविड से बचने के लिए पार्षदा नसीम बानो ने प्राथमिकता से डेंगू नाशक दवा का छिड़काव कराया। साथ ही लोगों से साफ सफाई के साथ सतर्क रहने का निवेदन किया। करीब 700 घरों में जाकर उन्होंने जागृति अभियान चलाया। गौरतलब है कि इस परिसर में नागसेन नगर, गांधी पुतला, वन देवी नगर, संतोष नगर, गरीब नवाज नगर, राजीव नगर, शिव शक्ति नगर, यशोधरा नगर में 600 से अधिक डेंगू के मरीज पाए गए हैं। Vidharbh जनता विचार मंच के अध्यक्ष इब्राहिम खान ने बढ़ते डेंगू व कोविड के प्रकोप को देखकर चिंता व्यक्त करते हुए नागरिकों से निवेदन किया कि किसी भी प्रकार का जल जमाव न होने दे। परिसर के सभी नागरिकों ने इस मुहिम में उत्साह से सहयोग किया। शहर पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार को Nagpur शिवसेना के विधायक एवं शिवसेना महानगर संपर्क प्रमुख दुष्यंत चतुर्वेदी के मार्गदर्शन में शिवसेना उपजिला प्रमुख एवं माजी नगर सेवक ज्ञानेश्वर उर्फ नाना झोड़े के नेतृत्व में एक ज्ञापन दिया है कि कोई भी महिला किसी भी पुलिस स्टेशन जाकर शिकायत करती है तो उसे पुलिस स्टेशन की सीमा बताकर बेरंग लौटा दिया जाने की शिकायत की है। नाना झोड़े ने इस असुविधा एवं परेशानी को देखते हुए पुलिस स्टेशन की क्षेत्र सीमा नजरअंदाज करने की मांग की है। सभी पुलिस स्टेशन में शिकायत रिपोर्ट दर्ज करने के लिए सभी स्टेशन डायरी लिखने वाले कर्मचारियों को निर्देश देने की मांग की पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार से की गई है। चर्चा में इस मांग पर तुरंत प्रभाव से निर्देश देने का आश्वासन पुलिस आयुक्त ने देने की जानकारी नाना झोड़े ने दी है। जेसीआई Nagpur मेट्रो ने chapter adviser JCI week incharge HGF Usha Nandedkar को एक महान और प्रतिष्ठित कमल पात्र अवार्ड से सम्मानित किया। इस कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में पूर्व जोन अध्यक्ष जेसी आशीष जीचकार, जेसी स्वास्तिक जैन उपस्थित थे। संस्थापक अध्यक्ष नामांकित समन्वयक जेएफएम वी आनंद शर्मा भारती, अध्यक्ष जेसी लोकेश नांदेड़कर, सचिव जेसी वैशाली वर्मा, जेसीआई सप्ताह समन्वयक जेसी निताली तगाड़े, जेसीआई सप्ताह के निदेशक जेसी स्वाति फले, जेसीआई सप्ताह संयुक्त सचिव जेसी लकीशा कुंदन, उपाध्यक्ष व्यापार जेसी बबीता पाटले, जूनियर जेसी अध्यक्ष जीसी मयूरी रहांगडाले ने सभी कार्यक्रमों को बहुत भव्य तरीके से सफल बनाने में अहम भूमिका निभाई। भारतीय जनता पार्टी के कामगार मोर्चा के अध्यक्ष पूर्व पार्षद भास्कर पराते ने गढ़चिरौली लोकसभा क्षेत्र के सांसद अनुसूचित जमाती कल्याण आयोग के केंद्रीय सदस्य अशोक नेते को Nagpur स्थित रवि भवन में कामगार आघाड़ी की ओर से निवेदन दिया गया। निवेदन में बताया गया कि केंद्र सरकार ने 2015 में स्टैंड अप इंडिया यह स्कीम घोषित की। ये स्कीम के तहत महाराष्ट्र राज्य के अनुसूचित जमाती के तहत आने वाले नए उद्योजक को 15% सब्सिडी का उपलब्ध कराने का शासन परिपत्रक 20 जून 2019 को निर्गमित किया गया। इस स्कीम के तहत वर्ष 2018 में अनुसूचित जमाती के लाभार्थियों ने Hindustan petroleum company, Bharat petroleum company, Indian petroleum company ने निविदा प्रक्रिया से एलपीजी गैस टैंकर लगाने के लिए राष्ट्रीयकृत बैंकों से स्टैंड अप इंडिया स्कीम के तहत ऋण लिया। यह ऋण स्वीकृति लेटर के साथ 15% सब्सिडी का प्रस्ताव व्यवस्थापक शबरी आदिवासी वित्त व विकास महामंडल Nagpur को दिया गया। Nagpur विभाग ने ये प्रस्ताव व्यवस्थापकीय संचालक शबरी आदिवासी वित्त व विकास महामंडल नासिक को भेजा। उपरोक्त प्रस्ताव अंतिम मंजूरी हेतु प्रधान सचिव आदिवासी विकास विभाग को भेजा, मगर वैधता प्रमाण पत्र के नाम पर सालों से लाभार्थी सब्सिडी से वंचित रहे। बैंक ऑफ महाराष्ट्र को राजभाषा हिंदी के श्रेष्ठ कार्यान्वयन के लिए राजभाषा कीर्ति पुरस्कार प्रदान किया गया। हाल ही में हिंदी दिवस के अवसर पर विज्ञान भवन नई दिल्ली में आयोजित भव्य समारोह में गृह राज्य मंत्री निशीथ प्रामाणिक द्वारा बैंक ऑफ महाराष्ट्र के प्रबंध निदेशक एवं सीईओ ए एस राजीव को ये पुरस्कार प्रदान किया गया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि गृह मंत्री अमित शाह थे। कार्यक्रम में गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय, अजय कुमार मिश्रा एवं अन्य गणमान्य व्यक्ति उपस्थित थे। इस अवसर पर बैंक ऑफ महाराष्ट्र के कार्यपालक निदेशक हेमंत टमटा, दिल्ली अंचल की महाप्रबंधक श्रीमती चित्रा दातार, महाप्रबंधक राधेश्याम बंसल तथा सहायक महाप्रबंधक डॉक्टर राजेंद्र श्रीवास्तव भी उपस्थित थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन पर एक सादगीपूर्ण कार्यक्रम आयोजित कर कोरोना से बचाव के लिए 5000 एन नाइन्टी फाइव मास्क प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना Nagpur अध्यक्ष राकेश गांधी के जनसंपर्क कार्यालय से मास्क वितरण प्रारंभ कर भांडेवाड़ी, वाठोड़ा, पेंथर नगर आदि विभिन्न झोपड़पट्टी क्षेत्र में मास्क वितरित किए गए। मास्क वितरण करते समय सभी से कोरोना की तीसरी लहर से बचाव के लिए हिदायत दी गई। कार्यक्रम में प्रमुख रूप से ज्येष्ठ समाजसेवी शांतिलाल गांधी, भाजपा शिक्षक आघाड़ी महाराष्ट्र राज्य कार्यकारिणी सदस्य प्राध्यापक सचिन कालबांडे, प्रधानमंत्री मुद्रा लोन योजना Nagpur अध्यक्ष राकेश गांधी, भाजपा पूर्व Nagpur मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल, उज्ज्वल गौरक्षण ट्रस्ट के अध्यक्ष महेंद्र कटारिया, समर्पण सेवा समिति के सचिव नरेश जुम्मानी, भाजपा व्यापारी आघाड़ी पूर्व Nagpur उपाध्यक्ष विनीत गांधी, सौरभ वोरा, विराज अरोरा आदि उपस्थित थे। लगातार बारिश के कारण हिंगना तालुका की फसलों को भारी नुकसान पहुंचा है और किसान संकट में है। जिला परिषद सदस्य दिनेश बंग ने कृषि अधिकारियों के साथ रायपुर जिला परिषद सर्कल के खैरी, पन्नासे, किन्ही, धनोली, मांगली, मोहगांव, मांडव घोराड आदि गांवों में क्षतिग्रस्त खेतों का निरीक्षण किया और वर्तमान कृषि अधिकारियों को प्रभावित क्षेत्रों का जल्द से जल्द पंचनामा कर प्रशासन को भिजवाने के निर्देश दिए। लगातार हो रही बारिश से सोयाबीन, कपास, संतरा, फूलों की खेती, बगीचों और सब्जियों को भारी नुकसान हुआ है। इससे किसान आर्थिक संकट से जूझ रहा है। इस अवसर पर बोलते हुए दिनेश बंग ने कहा कि ऐसे किसानों की मदद के लिए सरकार के साथ पाठ पुरवठा करेंगे एवं सभी किसानों के साथ खड़े रहेंगे। इस समय पीएस सदस्य सुनील बोंदाड़े, तालुका कृषि अधिकारी रामू धनविजय, बोर्ड कृषि अधिकारी जगदीश नेरवाल, कृषि सहायक वर्षा काले, कृषि सहायक सोनाली मस्के, गोकुलदास मीनियार, गोविंदराव किनेकर, मनोज पन्नासे, अशोक इटनकर, प्रमोद पन्नासे, प्रवीण पन्नासे, विठ्ठल वड, मनोहर राउत, तीर्थराज मोरे, राकेश तिलपाले, प्रकाश निघोट, अरविंद भोले, प्रफुल्ल भोले, पोमेश रहांगडाले आदि कर्मचारीगण उपस्थित थे। आज़ादी का अमृत महोत्सव के 75वें वर्ष में रेलवे प्रशिक्षण संस्थानों के माध्यम से औद्योगिक कौशल में आधारभूत प्रशिक्षण प्रदान करके युवाओं को सशक्त बनाने के लिए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तत्वावधान में रेल भवन में आयोजित एक कार्यक्रम अश्विनी वैष्णव, रेल मंत्री संचार, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी ने रेल कौशल विकास योजना का शुभारंभ किया। इस अवसर पर सुनीत शर्मा, अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी, रेलवे बोर्ड तथा रेलवे के अन्य वरिष्ठ अधिकारी भी उपस्थित थे। देश भर में सभी 75 रेलवे प्रशिक्षण संस्थान भी इस कार्यक्रम में ऑनलाइन जुड़े हुए थे। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे के महाप्रबंधक आलोक कुमार इस अवसर पर basic training centre, wagon repair shop Raipur में उपस्थित थे। इस योजना का शुभारंभ करते हुए रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि विश्वकर्मा जयंती का शुभ दिन है, साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी जन्मदिन है। उन्होंने इस योजना को रेलवे की ओर से प्रधानमंत्री को उपहार तौर पर समर्पित किया। इस योजना के तहत पचास हजार युवा प्रशिक्षित होंगे। इसका लक्ष्य युवाओं को विभिन्न ट्रेड में प्रशिक्षण देकर रोजगार परक विकास करना है। प्रशिक्षुओं से मंत्री ने पूरे मनोयोग से सीखने की प्रेरणा दी।
श्री माहेश्वरी युवक संघ के हॉस्पिटल में स्वर्गीय सत्यनारायण गंगाबिसन बियानी की स्मृति बियानी परिवार के सहयोग से महात्मा नेत्र पेड़ी नेत्रालय के साथ मिलकर 132 जरूरतमंदों की नेत्र की जांच की गई एवं इकसठ जरूरतमंदों को मोतियाबिंदु ऑपरेशन के लिए चयनित किया गया। एक एवं 2 अक्टूबर 2021 को ऑपरेशन महात्मा नेत्र पेड़ी नेत्रालय में करेंगे। शिविर को सफलतार्थ कार्यक्रम प्रभारी महेश मुरलीधर बजाज, संयोजक मुकुल दरक एवं टीम श्री माहेश्वरी युवक संघ के सभी पदाधिकारी, कार्यकारिणी, दवाखाना समिति सदस्य एवं सलाहकार समिति कार्यरत थे। पवन बियानी के साथ संस्था के पूर्व अध्यक्ष सर्वश्री सतीश बियानी, हरेश सोनी, महेश बजाज, भाई बनवारी भूतड़ा, महावीर मालू भी उपस्थित थे। अध्यक्ष मनोज लोया एवं सचिव नितेश भट्टड़ ने कैंप की सफलता के लिए सभी का धन्यवाद दिया। उपरोक्त जानकारी संस्था के प्रचार मंत्री आदर्श सोनी ने दी। अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार Nagpur और महावीर गृह निर्माण सहकारी संस्था अमर स्वरूप फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में पर्युषण महापर्व में सुमधुर भक्ति गीते के कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। कार्यक्रम में प्रमुख अतिथि श्री दिगंबर जैन सेनगन मंदिर के अध्यक्ष सतीश जैन पेंढारी, सर्वमानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा, पंकज बोहरा, प्रसिद्ध मोटिवेटर संजय नखाते ने दीप प्रज्वलन किया और शुभकामनाएं दी। शहर के प्रसिद्ध संगीतकार सुनील आगरेकर ने पंडित मधुकर गडेकर रचित गीत और स्वर्गीय अनिल आगरकर ने संगीतबद्ध किया हुआ गीत प्रस्तुत किया। संगीत निर्देशक और गायक ऋषभ आगरकर और उनकी बेटी सुरश्री आगरकर ने गुरु महिमा पर गीत प्रस्तुत कर श्रोताओं को गोते लगाने के लिए विवश किया। सुप्रसिद्ध गायक विभास गहाणकर ने मधुर आवाज में भजन प्रस्तुत किया। श्रेयांस मारवटकर ने भजन की श्रृंखला में गीत प्रस्तुत समा बांधा। गजल गहाणकर ने मंगलाचरण प्रस्तुत किया। समारोह का संचालन प्राची पराग पोहरे ने किया। मंगल उद्बोधन गृहस्थ आचार्य आगम रत्न पंडित मनोहर राव आगरेकर ने दिया। सर्वमानव सेवा संघ के संस्थापक अध्यक्ष सुभाष कोटेचा का साक्षात्कार प्रोफेसर आदेश जैन बरिया ने लिया। कार्यक्रम की संकल्पना डॉक्टर रविंद्र भुसारी ने की थी, जबकि संयोजन मनोज बंड समेत अन्य ने किया। प्रधानमंत्री मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिन के मौके पर देश भर में युवक कांग्रेस ने Nagpur और पूरे महाराष्ट्र में राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस मनाया। जरीपटका क्षेत्र के जिंजर मॉल में महाराष्ट्र प्रदेश युवा कांग्रेस उपाध्यक्ष कुणाल राउत के नेतृत्व में और इस आंदोलन में प्रदेश महासचिव अजीत सिंह और सचिव आसिफ शेख के साथ युवाओं ने बेरोजगार रैली में पकौड़ा तलकर अनोखा आंदोलन किया। देश के युवाओं को हर साल दो करोड़ रोजगार देने का झूठा वादा कर सत्ता में आए प्रधानमंत्री मोदी ने सात साल से ये वादा पूरा नहीं किया। रोजगार पैदा करना तो दूर था, बहुत से लोगों की नौकरियां चली गई। कुणाल राउत ने कहा कि युवाओं के सपनों को चकनाचूर करने और उनके भविष्य को काला करने वाली मोदी सरकार ने विरोध में आज इस आंदोलन का आयोजन किया गया। रोजगार देने के मामले में मोदी सरकार पूरी तरह से विफल रही है और केंद्र की भाजपा सरकार की आर्थिक नीतियों ने बेरोजगारी बढ़ाने में योगदान दिया है। उनकी गलत नीतियों के कारण बेरोजगारी बढ़ रही है। ऐसा लगता है कि मोदी और भाजपा पढ़े लिखे युवाओं को पकौड़े तलाना, चाय की दुकान लगाना और जूते पॉलिश कराना चाहते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जन्मदिन को पूरे देश में हर्षोल्लास से मनाया। आपस में एक दूसरे को मिठाई बांटी। नवोदय बिजनेस एसोसिएशन ने नरेंद्र मोदी जन्मदिन अपने सभी साथियों के साथ केक काटकर और सभी ने उनकी लंबी उम्र की प्रार्थना की। संस्था के अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा आसपास के सभी दुकानदार व उनके कर्मचारियों को नाश्ता कराया। भाजपा के वरिष्ठ पदाधिकारी विलास सभी को उनके कार्यों की विस्तार से जानकारी दी। कमलेश राठी, महेंद्र कटारिया, रामावतार अग्रवाल ने भी रोचक बातें बताई। अंत में अध्यक्ष मनोहर लाल आहूजा ने सभी देशवासियों को मोदी के जन्मदिन की बधाई दी और कोरोना नियमों का कड़ाई से पालन करने को कहा। इस अवसर पर गिरीश मुंदड़ा, विजय ठाकुर, श्रीरंग दत्तात्रेय, फयाज भाई, गजानन वाघमारे, इकबाल भाई, रॉय, किशोर राठौड़, राजाराम दोनकर, किशोर धिंगड़ा उपस्थित थे। युवा कांग्रेस के अध्यक्ष सत्यजीत तांबे, विधायक विकास ठाकरे के मार्गदर्शन में प्रदेश सचिव फजलूर रहमान कुरैशी, प्रदेश सचिव संदीप देशपांडे, अजहर शेख के नेतृत्व में मध्य Nagpur में नरेंद्र मोदी का जन्मदिन को राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस के उपलक्ष्य में मनाया गया। प्रदेश सचिव फजलूर रहमान कुरैशी ने कहा कि केंद्र में बैठी मोदी सरकार ने देश के युवाओं से कहा था कि हम प्रतिवर्ष दो करोड़ युवाओं को रोजगार देंगे। केंद्र में सत्ता में आई प्रदेश के युवाओं के लिए ये सरकार ने कुछ भी नहीं किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में बेरोजगार युवाओं ने रोजगार दो का नारा लगाकर अपना हक मांगने के लिए रास्ता रोको आंदोलन किया। केंद्र सरकार रोजगार के मुद्दे पर पूरी तरह मौन है। देश में एक साल में बेरोजगारी दर दो दशमलव चार प्रतिशत से बढ़कर दस दशमलव तीन प्रतिशत हो गई है। सरकार युवाओं को रोजगार देने में विफल रही है। आंदोलन में वरिष्ठ कांग्रेसी इसाक अंसारी, युवा नेता तौसीफ खान, शाहनवाज भाई, महासचिव राकेश, शकील अहमद, मुहब्सिर अंसारी, शेखर पानीकर, जावेद कुरैशी, मोहम्मद जैद कुरैशी, मुरसलीन कुरैशी तथा अन्य युवा कांग्रेस के पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे।
तो Nagpur Hulchul में अब तक के लिए इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।